दोस्तों अमेजन जंगल का नाम सुनकर हमारे दिमाग में जो सबसे पहले आता है वो है यहाँ पर रहने वाले अलग-अलग तरह के भयानक जानवर जैसे की अनाकॉंडा, पाइथन और कोब्रा लोगों का तो यहाँ तक मानना है कि इस अमेजन जंगल में आज भी डाइनसौर रहते हैं और ऐसा कहा जाना एक तरह से बिल्कुल सही भी है क्योंकि अमेजन जंगल इतना घना है कि अभी तक इसका सिर्फ 25 प्रतिश्यत भाग ही देखा जा सका है और बाकी के 75 प्रतिश्यत हिस्से में क्या कुछ ही यह जंगल हम मनुश्यों से छुपाए बैठा है अभी तक साइंटिस्ट भी जान नहीं पाए है इस जंगल की विशालता का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हर तीसरे दिन इस जंगल में एक नई खोज निकल कर समने आती है तो आज हम आपको इस वीडियो में अमेजन जंगल के बारे में कुछ खास चीज़ें तो बताएंगे साथी हम आपको ये भी बताएंगे कि इस जंगल का निर्मान कैसे हुआ था तो वीडियो के अंतक जरूर बने रहिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों इस बात में कोई भी शक नहीं है कि दुनिया में सबसे ज्यादा सुन्दर और विचेतर प्रकार के जीव जन्तू अमेजन के जंगलों में ही पाए जाते हैं इस जंगल के अंदर आकर ऐसा महसूस होता है जैसे हम किसी अलगी दुनिया में आ गए हो इस समय धर्ती का सबसे ज्यादा घना जंगल अमेजन ही है इस जंगल में पाए जाने वाले अनकॉंडा बाकी देशों की तुलना में काफी ज्यादा बड़े होते हैं इसके अलावा इस जंगल में प्राचीन वक्त के भयानक सांपों को देखे जाने का भी दावा किया जाता है क्योंकि इस जंगल का क्लाइमिट बिलकुल वैसा है जैसे कई लाग साल पहले धर्ती का हुआ करता था इस जंगल में बुलेट आंट जैसी चीटियां और कई अनोखे जानवर मौजूद हैं जो कि बस अमेजन जंगल में ही मिलते हैं जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया अभी तक अमेजन जंगल का आधे से कम एरिया ही देखा जा सका है और बाकी का 75 पृतिशत हिस्सा ऐसा है जहां आज तक इनसान नहीं पहुँच पाया है क्योंकि ये इतना ज्यादा घना है कि इसके अंदर जाना ही किसी जोकिम से कम नहीं है और इतने अंदर तक टेकनोलिजिकल सामानों को लेकर जाना और भी ज्यादा मुश्किल है जैसा कि आपने जाना इसका क्लाइमेट लाखों सालों पहले की पर्थवी जैसा है तो वेग्यानिक भी इस जंगल के साथ ज्यादा छिड़ शाड़ करके इसको बरबाद नहीं करना चाते है अमेजन जंगल के अंदर जानवरों के अलावा आधिवासियों की कई परजातियां भी निवास करती है और इस जंगल के अंदर कई परजाती तो ऐसी भी हैं जिनके बारे में हमें अभी तक कुछ भी नहीं पता है और अगर इस बढ़ते मॉडरन टेकनोलोजिकल डेवलोपमेंट के चलते ये अमेजन जंगल नश्ट हो गया तो दुनिया के कई सारे जीव हमेशा के लिए विलोप तो हो जाएंगे अमेजन जंगल के बारे में आए दिन नई और अनोखी बातें सामने आती रहती हैं अक्सार यहाँ पर कई तरह के एक्सपेरिमेंट और स्टड़ी चलती रहती है जैसे कि अभी कुछ साल पहले, साल 2017 में लीड्स यूनिवर्सिटी ने एक रिसर्च में पाया कि अमेजन जंगल जितनी कार्बन डाइयोकसाइड गरहन करता है उतनी और कहीं नहीं जाती है इसके चलते यहाँ पर कार्बन एमबीशन बहुत कम है और यही कारण है कि यहाँ का वातावरण इतना अच्छा है सैंटिस्ट कारलोस नोबिल अपनी रिसर्च में बताते हैं कि जिस तरह से अमेजन जंगल को आज के समय काटा जा रहा है वह इस पृत्वी के लिए बहुत ज्यादा नुकसान दे हो सकता है क्योंकि यह जंगल पूरी दुनिया को भी इस पृतिशत से अधिक साफ ऑक्सीजन प्रदान करता है अमेजन जंगल का शेत्र फल इतना बड़ा है कि यह नौ देशों की सीमाओं को छूता है जिस मैसे 60% ब्राजील, 13% पेरु, 10% कोलंबिया और बाकी का हिस्सा गोयाना, एक्वाडोर, वेनजोयला, बोलीविया, सूरी नामा और फ्रेंच गोयाना तक फैला है आप एक बाद जानकर शौकेंग होंगे कि जितने जानवर इस पूरी पृत्वी में देखे जाते हैं उसके एक तेहाई जानवर अकेले अमेजन जंगल में देखे जा सकते हैं इस जंगल के पेड़ों की संखिया लगभग 4 अरब बताई जाती है जिसमें 16,000 से ज्यादा उनकी परजातिया है दोस्तों आमेजन जंगल के कीड़ों की भी बहुत अधिक चर्चा की जाती है कहा जाता है कि यहाँ जितनी तरह के कीड़े और जीवजन्तू मिलते हैं उनमें से कुछ ही फीसदी के बारे में साइंटिस्ट अभी तक पता लगा पाए है यहाँ पर पाए जाने वाली बुलेट चीटियां कोई साधरन चीटियों जैसी नहीं है कहा जाता है अगर यह किसी इनसान को डंक मारतें तो बंदूक की गोली लगने जैसा महसूस होता है देखने में बले ही यह नॉर्मल चीटियों की तरह छोटी ही है लेकिन इनके डंक में बहुत ही खतरनाक जहर पाया जाता है शीटियों के बाद यहाँ पर मकडियों के भी चर्चब बहुत अधिक होती है क्योंकि यहाँ पर मकडियों की तीन हजार से ज्यादा प्रजातियां पाई जाती है जिन में से ज्यादतर खतरनाक और जहरीली ही होती है इस जंगल की टेरन्टोला मकड़ी को सबसे ज्यादा खतरनाक बताया जाता है कहा जाता है ये मकड़ी अपने बालों को खतरनाक वेपन्स की तरह उपयोग करती है अगर गलती से ही किसी इनसान की आँख में लग जाए तो बुरी तरह से घायल कर देती है अब इतने कमाल के और छोटे जानवर बसी यहीं देगने को मिलते हैं तो यह तो हो गई इस जंगल के बारे में कुछ खास बात है लेकिन इन सब से जो बेहत खास है वो यह है कि यह जंगल बना कैसे यह जानकर आप जरूर चौक जाएंगे क्योंकि आप कह सकते हो कि हमेजन जंगल जिस तरीके से बना है उसने लगबग आधी पृत्वी को बरबाद कर दिया है अभी हाली में कुछ स्टुडी से पता चला है जैसे बड़े जीवों को मारने वाला एस्ट्रॉइड एक नए नियोड ट्रोपिकल जंगल के निर्माण के लिए जिम्मेदार है इन ट्रोपिकल जंगलों का निर्माण एक एस्ट्रॉइड के कारण हुआ जो आज से लगभग 62 मिलियन साल पहले पृत्वी से टकराया था और इसके बाद केर्टेशियस मास एक्स्टिंशन हुआ था जिसने धर्ती के पूरे रुक को ही बदल दिया इस दोरान पृत्वी पर राज करने वाले 25 किलो के वजन से अधिक लगभग 75% जीवों की परजातिया पूरी तरह से विलुप दो गए यह मास एक्स्टिंशन मुख्यता दो कारणों से हुआ जिसने डाइनसौरों जैसे भयानक जानवरों का नामों निशानी मिटा दिया सबसे पहले लगभग 65 मिलियन साल पहले 10 किलो मीटर साइस जितना विशाल एस्ट्रोइड हमारी धर्ती से आ टकराया और इस एस्ट्रोइड के पृत्वी से टकराने के कुछ ही टाइम बात कई किलो मीटर दूर तक आख का गोला फैल गया इस आख के गोले ने रास्ते में आने वाले सबी बड़े जीवों की परजातियों को पूरी तरह से नश्ट कर दिया इस एस्ट्रोइड की टकर में समुंदर में कई किलो मीटर रूची खतरनाक लहरे हों थी जिन्हों ने चारों तरफ तबाही मचा दी इस टकर के कारण निकली धूल कुछ ही वक्त में पूरे आस्मान में फैल गई जिसकी वज़ा से हमारी धर्ती का वाईउ मंडल काफी वक्त के लिए धूल और गैस से ढखा रहा जिसके कारण सूरज से आने वाली पिरकाश की किरने धर्ती की सतय पर नहीं पहुँची जिसकी वज़ा से धर्ती का तापमान कई डिगरी सेलसियस तक गिर गया इस महाप्रले की वज़ा से जीव जन्तू और पेड़ पौधे बुरी तरह से नश्ट हो गए अब कुछ महीनों के बीतने के बाद धीरे धीरे पिर्त्वी के वाईउ मंडल से धूल और गैस के बादल साफ होना शुरू हुए और पिरकाश की किरने एक बार फिर से धर्ती पर पहुँशने लगे इस मास एक्स्टेंशन के बाद चुहे की तरह दिखने वाले मैमल्स और दूसरे जीवों की परजातियां अस्तित्व में आई जिनोंने कई लागों सालों के एवलीशन के बाद मैमल्स से बंदर और बंदरों से इनसानों का रूप लिया ये एस्टरॉइड यानि उलकापिंड हमारे जीवन के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी था अगर ये उलकापिंड पृत्वी से नहीं टकराया होता तो डाइनसार कभी खत्म ही नहीं होते और हम इनसानों का स्तित्व कभी सामने आ ही नहीं पाता और ये एस्टरॉइड यानि उलकापिंड ही वो कारण है जिसकी वज़ा से अमेजन जंगल इतना ज्यादा घना है जहां पर कई अनेकों जीव रहते हैं दरसलाज जिस जगह पर अमेजन जंगल है वहाँ पर डाइनसार के समय बहुत ही लंबे पेड़ हुआ करते थे अब इसके बाद इन पेड़ों को खाने वाला कोई नहीं था लेकिन जो ये उलकापिंड था वो बिलकुल ठीक अमेजन जंगल के उपर गिरा था जिसकी वज़ा से उस टाइम में ये जंगल पूरी तरह से नश्ट हो गया था यहाँ पर कोई भी जीव नहीं बचा लेकिन अपकी बार पेड़ पौधों को खाने वाला कोई जीव मौजूद नहीं था जिसकी वज़ा से पेड़ पौध ही बड़ी तेजी से बढ़ गए यहाँ पर कह सकते हैं कि जिस रेडियेशन ने इस जंगल की जगा को बरबाद कर दिया था उसी ने इन पेड़ पौधों को उगने में और ज्यादा मदद की क्योंकि इस उलका पिंट के गिरने की वज़ा से यहाँ की जमीन बहुत ही ज्यादा नर्म और फर्टिलाइज हो गई थी यह जंगल बाकी सभी जंगलों से बहुत ही ज्यादा अलग दिखता है अगर इसको उपर से देखा जाए तो दुनिया के बाकी जंगल और अमेजन जंगल के बीच का अंतर साफ देखा जा सकता है अमेजन रेन फॉरेस्ट के अंदर बहुत सी ऐसी अजीब तरह की वनस्पतिया और पिड़ मौजूद है जो पूरी दुनिया में और कहीं देखने को नहीं मिलते है इसके आलावा अमेजन जंगल की बहुत ही ज्यादा गहराई में क्या है यह अभी तक कोई नहीं जानता है क्योंकि किसी ने इसको पूरी तरह से देखा ही नहीं है हो सकता है उलकापिंड से गिरने की वज़ा से इस जंगल के अंदर ही कला की दुनिया बन गई हो यहाँ पर पेड़ पौधे बागी किसी भी जंगल से बहुत ही ज्यादा गहने है और यह भी कहीं न कहीं उस उलकापिंड से ही जुड़े है आपको एक बाद शायद पता होगी कि जब भी कोई वालकैनों फूड़ता है तो उसके आसपास की सारी जगा लावा की वज़ा से बरबाद हो जाती है लेकिन यही लावा कुछ सालों बाद नई जीवन की शुरूआत करता है यह प्रकरती का नियम है इसलिए तो कहते हैं किसी चीज़ का अंत किसी के लिए आरंब होता है क्रिटेशियस मास एक्स्टिंशन से पहले भी चार एक्स्टिंशन हुए थे यह एक्स्टिंशन थे अर्डुविसियन मास एक्स्टिंशन डोवोनियल मास एक्स्टिंशन पर्मियन मास एक्स्टिंग्शन और ट्रायसिक जोरासिक मास एक्स्टिंग्शन और इसके बाद हुआ था क्रिटेशियस मास एक्स्टिंग्शन और इन्ही सब एक्स्टिंग्शन की वजह से धर्ती के एक जीवन को नश्ट होना पड़ा जिससे नए जीवन को अस्तित्व में आना पड़ा वैसे ही एक वक्त आएगा जब इस धर्ती से हम मानवों का नामों निशान मिट जाएगा इसके बाद दूसरा जीवन आएगा और वो होगा छटा मास एक्स्टिंशन और देखा जाए तो हम इंसान इतनी तेजी से एक्स्टिंशन की तरफ बढ़ रहे हैं क्योंक ही इस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें हमने अवेजन जंगल की कुछ खास रहसे और शेयर की